नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप दुबे। आज हम आपको इस video में बताने वाले हैं Rbl bank platinum maxima credit card के बारे में। दोस्तों, एक कार्ड कैसा है, एक क्या आपको एक कार्ड लेना चाहिए, आज हम इसके बारे में पूरी जानकारी बताने वाले हैं। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस video को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये Rbl bank का प्लेटिनियम maxima credit card बहुत बेस्ट कार्ड है। अगर मैं इसकी बेनिफिट की बात करूं तो इसमें आपको सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है, अगर आप इस कार्ड को लेते हो और आप अगर 30 दिवस के अंदर कोई भी अगर आप सामान परचेस करते हो तो आपका ज्वाइनिंग फीस है वो आपका यहाँ पे माफ़ कर दिया जाएगा। आपको फर्स्ट स्टेट, जो आपका फर्स्ट स्टेटमेंट बनता है उसी टाइम। बाकी यहाँ पे आपको एनुअल की बात अगर किए हैं तो एनुअल मेंबरशिप आपका दो हज़ार रुपये है, बट यहाँ पे दो हज़ार के पीछे यहाँ पे आपको ये देने वाले हैं आठ हज़ार का रिवार्ड पॉइंट। अगर आप कार्ड लेते हैं, लेते हो, ज्वाइन करते हो तो आपको आसानी से जो है आठ हज़ार का रिवार्ड पॉइंट मिल जाएगा। दोस्तों, एक कार्ड में जो रिवार्ड पॉइंट है R B L dot com के ऑफिशियल साइट पे जाके वहाँ पे आप इसे रिडीम कर सकते हो। इसके माध्यम से आपको अमेजोन वाउचर और फ्लिपकार्ट वाउचर आप ले सकते हो। इधर आपको मैं कुछ चीज़ें और आपको शेयर कर दूं, जैसे कि अगर आप जो है करीबन दो लाख रुपया अगर आप एक साल में परचेस करते हो तो आपको करीबन दस हज़ार रिवार्ड पॉइंट मिलने वाले हैं और इसमें आपको अलग-अलग बेनिफिट रहेंगे और भी इसमें कुछ चीज़ें हैं जो शायद आप लोग के लिए बहुत अच्छा है। यहाँ पे दोस्तों इनका कहना ये है, अगर आप एक कार्ड बनवाते हो तो इस कार्ड में आपको मूवी टिकट भी फ्री मिलेगा, जैसे कि बुक माई शो का भी एक आप अगर जैसे कि ले सकते हो और भी आपको मिलेगा अदर साइटों पे आप जाके वहाँ से रिडीम भी कर सकते हो। इसमें आपको एयर टिकट भी आपको मिलेगा। तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट इस कार्ड में बताए गए हैं। यहाँ पे काफ़ी लोग ये सवाल पूछते हैं कि इसका एनुअल चार्ज क्या है, तो यहाँ पे एनुअल चार्ज आपका दो हज़ार रुपये है और जिसके माध्यम से आपको आठ हज़ार रुपये का आपका एनुअल रिवार्ड पॉइंट मिल रहे हैं। बाकी अगर आप जो है यहाँ पे ये भी आप देख सकते हो, आप मंथली स्पेंड आप जो है करीबन छः हज़ार रुपये से लेके आप बहत्तर हज़ार रुपये तक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको करीबन सात हज़ार दो सौ तक का आपको इसमें रिवार्ड पॉइंट मिल सकते हैं। अगर यहीं पे और चीज़ें यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि अगर आप तीन हज़ार से लेके छत्तीस हज़ार तक करते हैं तो आपको छत्तीस सौ रुपये का रिवार्ड पॉइंट मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पे जितना अमाउंट आप खर्च करते हैं उसी अमाउंट बेस पे यहाँ पे रिवार्ड पॉइंट रखे गए हैं। यहाँ पे और भी चीज़ें बताई गई है क्लियर में, जैसे कि अगर आप एक कार्ड अप्लाई करते हो तो एक कार्ड लेने के लिए आपको किसी प्रकार का, जैसे कि कुछ बैंकें ऐसी होती हैं जिसमें कुछ अलग-अलग शर्तें रहते हैं, तो इसमें आपको ज़्यादा शर्तें नहीं, इनका है पैन कार्ड, आधार कार्ड और आपको इनकम प्रूफ में कुछ आपको देना पड़ेगा और ये कार्ड आपको मिल जाएगा। आप जैसे कि यहाँ पे ये बात बताए हैं कि अगर आप ये कार्ड लेते हो टोटल बेनिफिट आपको बीस हज़ार प्लस का आपको मिलेगा। टिकट, वाउचर और चीज़ें लेके, रिवार्ड पॉइंट्स को लेके आपको इतना मिलेगा। तो मेरे अकॉर्डिंग ये सबसे बेस्ट कार्ड है। अगर आप इसे लेते हो तो शायद आप भविष्य में बहुत ज़्यादा इसे बेनिफिट कमा सकते हो। बाकी इससे आप एटीएम से कैश विड्रॉल कर सकते हो, जिसमें आपको अलग-अलग चार्जेस बताए गए हैं। इसका जो पीडीएफ फॉर्म है मैंने इसे ओपन किया है, तो यहाँ पे आप अगर एड ऑन कार्ड अगर बनवाते हो तो वो आपका फ्री है। कोई भी एड ऑन कार्ड का कोई भी फीस यहाँ पे नहीं लगने वाला है। यहाँ पे अगर आप जैसे कि ओवर लिमिट, अगर आपका जो कार्ड की लिमिट है अगर आप उससे ज़्यादा अगर चले जाते हो तो छः सौ रुपये पेनाल्टी चार्ज लगेगा। बाकी इसमें जो आपका अगर आप टाइमली बिल पैड नहीं करते हो, अगर आप इसे फोर क्लोज करवाते हो तो इसमें आपको करीबन थ्री पॉइंट से लेके आपका करीबन पाँच परसेंट तक इसमें बताया गया है। थोड़ा सा कम रहेगा एक दो पॉइंट तो इसमें भी आपका है। तो इसमें थोड़ा से दिक्कत ये है कि मान लो आप कोई ईएमआई अगर करवा लिए हो बैंक से, आप चाहते हो कि मैं इसे पूरा एक साथ क्लोज करवा दूं, तो इसके बारे में आपको जानकारी बताया गया है। तो अलग अलग इनके बेनिफिट हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, पेनाल्टी चार्ज। तो पेनाल्टी चार्ज थोड़ा कम है, साढ़े तीन परसेंट है और कार्डों में पौने चार से चार परसेंट रहता है। तो Rbl bank एक बेस्ट बैंक है, सर्विस तो अच्छी देती है, रिवार्ड पॉइंट वैल्यू भी अच्छा मिलता है। तो मैं आपको ये नहीं बोलूँ कि ये कार्ड आपको आ, लेना है कि नहीं लेना है। अगर आपके पास जैसे कि आ, आपका एज जो है कम से कम आपका 21 होना चाहिए तभी आपको मिलेगा, और अगर आपका उम्र कम है तो आपको नहीं मिलेगा। वैसे कुछ बैंक को 18 साल प्लस में आपको दे सकते हैं, ऐसा नहीं है। तो एक कार्ड में बेनिफिट बहुत हैं और इस कार्ड को फर्स्ट टाइम जैसे कि आप ज्वाइन करते हो तो कोई भी आपका इसमें ज्वाइनिंग फीस नहीं है, आपका एक साल हो जाने के बाद आपका फिर लगना चालू हो जाएगा। तो मैं आपको इस कार्ड के बारे में पूरी जानकारी बताया हूँ, समझाया हूँ, और इस कार्ड में आपको रिवार्ड पॉइंट और टिकट बाकी चीज़ें आपको मिलते रहेंगे। जो लोग ज़्यादा शॉपिंग करते हैं, ज़्यादा फिल्म मूवीज़ देखना पसंद करते हैं, उनके लिए ये कार्ड बेस्ट है। बाकी एटीएम से कैश विड्रॉल भी कर सकते हो, आपका वही प्रोसेसिंग फीस और कुछ चार्जेस में बताए गए हैं। तो अच्छा है आपको लेने के लिए। मैंने आपको बता दिया डॉक्यूमेंट के बारे में, आपके पास इनकम प्रूफ होना जरूरी है तभी आपको एक कार्ड मिलेगा। अगर आप सेविंग अकाउंट खुलवाते हैं हैवी वाला, मेंटेनेंस करने वाला 25 से पचास हज़ार तक का, तो आपको ये कार्ड प्री अप्रूव में मिल सकता है, क्योंकि Rbl bank देता है, ऐसा नहीं है, बट हाई जो जिनका अकाउंट हाई मेंटेनेंस वाला होता है उनको मिलता है। तो ये है इस कार्ड के बारे में जानकारी। वीडियो कैसा लगा इसे लाइक करना, शेयर करना, आपके मन में क्या ख्याल है कमेंट करना। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।